जीवल के कुछ होटलों में देह व्यापार का धंधा चलता है, जिस्म फरोशी का धंधा चलता है।
सत्य कहेंगे, सत्य लिखेंगे, सत्य चलेंगे।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक सिंह, Dainik State Samachar से। जीवल में कुछ होटलों में, जीवल के कुछ होटलों में देह व्यापार का धंधा चलता है, जिस्म फरोशी का धंधा चलता है। कल एक छापा मारा गया पुलिस द्वारा और एक होटल में नाबालिग लड़की के साथ एक ग्राहक को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद उसका एक Agent और Manager, उनको भी गिरफ्तार किया गया। जिस होटल में ये छापा मारा गया, मैं उस होटल के बिल्कुल बाहर खड़ा हूँ। ये मैं आपको बताऊं, जीवल में कहाँ पर है, ये संत मार्केट के आसपास का एरिया है, अ, संत मार्केट और गुमट के आसपास का एरिया है। यहाँ पर ये होटल है, ये पीछे आप देखेंगे ये होटल है। यहाँ पर पुलिस की तरफ से छापा मारा गया। अभी ये होटल जो है वो बंद है, लॉक्ड है, यहाँ पर कोई भी नहीं है कि शायद उसके Manager को गिरफ्तार किया गया है। इसके अलावा Agent, क्योंकि बीच में जो Agent होते हैं, दलाल होते हैं, इनका काफ़ी हाथ होता है इन चीज़ों में, इन चीज़ों को करने में। कई बार हम ये देखते हैं, हमें जानकारियाँ मिलती हैं कि ये व्यापार चल रहा है, लेकिन किस तरह से चल रहा है, किसकी छत्र छाया में ये फल फूल रहा है, ये पता नहीं चलता कि कैसे हो रहा है। कई बार इस तरह के भी आरोप लगते हैं कि पुलिस की छत्र छाया में, कुछ पुलिस के अधिकारियों की छत्र छाया में ये होता है। पहले जो पुलिसकर्मी थे उनकी छत्र छाया में होता था, जब नए थानेदार आते हैं वो कार्रवाइयाँ करते हैं, पुराने वाले नहीं करते थे या उनको जानकारियाँ नहीं थी। लेकिन ये धंधा जो है वो गुमट में, गुमट के कुछ होटलों में और जीवल के होटलों में ये धंधा चलता है, व्यापार चलता है। पिछले दिनों हमने आपको एक खबर बताई थी जिसमें हमने आपको बताया था कि कुछ बच्चे पढ़ाई के लिए घरों से आते हैं और वो यहाँ होटलों में घूम रहे, यहाँ चक्कर लगा रहे थे। इस तरह की खबर भी हमने बताई। तब भी छापेमारी की गई थी। कुछ लोग जो थे वो, अ, होटल के पीछे कोई डोर था, वहाँ से निकलकर भाग गए थे। लेकिन ये जिस्म फरोशी का धंधा होटलों में होता है, चल रहा है और इस पे रोक लगाने में ऐसा लगता है कि पुलिस नाकाम है। जो जानकारी है हमारे पास, उसके मुताबिक मैं आपको बताऊं कि संत मार्केट के आसपास ये जो होटल आप देख रहे हो, ये इस होटल में जिस्म फरोशी का धंधा चल रहा था। पुलिस को शिकायत मिली थी, पुलिस को जैसे शिकायत मिली तो उसके बाद उन्होंने छापा मारा और एक नाबालिग लड़की, उसके साथ एक ग्राहक को रंगे हाथों पकड़ लिया। और नाबालिग लड़की को यहाँ पर शिकार बनाया जा रहा था। उसने बताया कि उसे पैसे के लालच में ऐसा काम करवाया जा रहा था। उसने बताया कि पैसे के लालच में उस लड़की से, नाबालिग लड़की से ऐसा काम करवाया जा रहा। पिछले दिनों हमने आपको कासिम नगर से खबर बताई थी, वहाँ पर तो जानकारियाँ ये थी कि ड्रग्स दे दे के उससे जिस्म फरोशी का, वो भी नाबालिग लड़की थी, उसको तो उठा के ले आए थे और मारते भी थे और फिर जिस्म फरोशी का काम भी करवाते थे, ड्रग्स दे देते थे, दिमाग सुन ना जाने क्या होता है, तो उसके बाद वो लड़कियां जो हैं वो उनसे ये काम करवाया जा रहा था। लेकिन यहाँ पर पैसे के लालच में, इसमें ड्रग्स की तो बात आ नहीं रही है, लेकिन ये बता रहे हैं पैसे के का लालच देकर ऐसा काम यहाँ पर करवाया जाता है। जब पुलिस को शिकायत मिली तो पुलिस ने तुरंत कार्रवाई की और उसके बाद छापा मारा। छापे के दौरान कमरे में नाबालिग और ग्राहक को पकड़ा। उसके बयानों के बाद उसने बताया कि उसे शिकार बनाया गया। उसने ये भी बताया कि Agent उसे लेकर आया था। अब कई बार लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए Agent इस तरह की बातें करते हैं कि आओ हमारे होटलों में आपको हर तरह की सुविधाएं मिल रही हैं। आप समझ रहे होंगे किस किस तरह की सुविधाएं मिल रही हैं, ये Agent ही गाइड करते हैं लोगों को और फिर उनको होटलों में ले आते हैं और फिर यहाँ पर ये सब चलता है। तो यहाँ पर ये बताते हैं कि वो लड़की बताती है कि उसे Agent उसे यहाँ लेकर आया था। फिर पुलिस ने उस लड़की की मेडिकल जांच करवाई, मामला दर्ज किया और तीन लोगों को गिरफ्तार किया। उसमें Agent है, एक ग्राहक है और एक इस होटल का Manager है, जिसको गिरफ्तार किया है। पुलिस अब आगे की कार्रवाई की है। हमने थानेदार साहब से भी बात की तो वो कह रहे हैं कि ये धंधे हमें सुनने में आया है कि ये धंधे चलते हैं, तो ये कार्रवाइयाँ रुकेंगी नहीं और भी होटलों में छापेमारी जो है वो होगी। लेकिन चिंता का विषय ये है कि इस पॉश इलाके में जीवल जैसे यहाँ पर ये सब चल रहा है। इस खबर के ऊपर आप प्रतिक्रिया रखें और देखते रहें Dainik State Samachar। मुझे और मेरे सहयोगी राजीव गुप्ता को दें इजाजत। नमस्कार।